Hello friend, operating system के कोर्स के प्लेलिस्ट में आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं deadlock Avoidance के बारे में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे banker's algorithm की। Banker's algorithm क्या होती है और ये किस तरह से वर्क को परफॉर्म करती है। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर अभी तक आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जल्दी से कर लीजिएगा सब्सक्राइब और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। सो जल्दी से चलते हैं अपने वीडियो में और देखते हैं कि deadlock Avoidance क्या होता है। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप इस नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। सो, तो deadlock avoidance can be done with bankers algorithm. Deadlock Avoidance को हम banker's algorithm के हेल्प से क्या कर सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं। तो banker's algorithm क्या होती है कि banker's algorithm को हम resource allocation and deadlock avoidance algorithm के नाम से भी जानते हैं। क्या है? Resource allocation and deadlock avoidance algorithm के नाम से भी जानते हैं, जो क्या करता है कि test all the resource request made by the process for resource. तो ये टेस्ट करता है कि जितने भी रिक्वेस्ट प्रोसेस क्या करता है, जितने भी रिक्वेस्ट करता है रिसोर्स से उन रिक्वेस्ट को चेक करता है। It is check for the safe stage, इस safe स्टेज को चेक करता है। अगर सेफ स्टेज होता है, if after granting system request system जो भी होगा कि क्या सेफ स्टेज में है, तो तब तो ये अलाउ करता है कि जो भी प्रोसेस है रिसोर्स से रिक्वेस्ट कर सकता है। अगर प्रोसेस क्या हो, अगर जो भी प्रोसेस हो क्या हो गया कि सेफ स्टेज में नहीं है, नो सेफ स्टेज, अगर यहाँ पे क्या होता है कि नो सेफ स्टेज होता है तब it is does not allow the request made by the process. तब क्या करता है कि जो भी रिक्वेस्ट हो कि ये प्रोसेस द्वारा रिक्वेस्ट नहीं किया जाएगा। ये banker's algorithm के रूल्स होते हैं। banker's algorithm क्या अलाउ करता है कि अगर कोई भी सिस्टम है, जैसे ही उसमें क्या होता है कि सिस्टम में क्या होता है कि अब प्रोसेस को जितनी रिसोर्स से रिक्वेस्ट चाहिए तो प्रोसेस क्या करता है, रिसोर्स से रिक्वेस्ट करता है कि हमें इतना प्रोसेस अपने आप को खुद एग्जीक्यूट होने के लिए इतनी रिसोर्स की आवश्यकता है। अब इस चीज़ को ग्रांट करने के लिए सबसे पहले चेक किया जाता है कि सेफ स्टेज, अगर प्रोसेस क्या होते हैं कि सेफ स्टेज में होते हैं तो तब तो परमिशन दे दी जाती है कि वो रिक्वेस्ट कर सकते हैं। अगर सेफ स्टेज में नहीं है तो उसको हम परमिशन नहीं देते हैं। जैसे यहाँ पे अगर आगे हम बात करें तो system can be in one of the following stage. तो सिस्टम के दो स्टेज होते हैं, एक सेफ स्टेज होता है, दूसरा अनसेफ स्टेज होता है। अगर कोई भी प्रोसेस सेफ स्टेज में है तो वो deadlock अकर नहीं कर रहा है। अगर सिस्टम अनसेफ में है तो वहाँ पे क्या कि हमारे पास अनसेफ में deadlock होता है, तो सिस्टम deadlock में हो सकता है। ठीक है, तो दो चीज़ें हमें समझ में आई कि अगर प्रोसेस सेफ स्टेज में होते हैं तो deadlock होने की संभावना नहीं होती है, अगर प्रोसेस अनसेफ स्टेज में है तो वहाँ पे deadlock हो सकता है। तो आगे अगर हम बात करें तो safe stage does not load to deadlock. Unsafe stage does not necessary case deadlock in may or not case deadlock. ठीक है, तो हो सकता है भी है, नहीं भी हो सकता है। अनसेफ केस में deadlock होने की ज़्यादा चांसेस होते हैं। अब अगर हम बात करें इससे रिलेटेड एक एग्जांपल की, तो यहाँ पे क्या है कि टोटल रिसोर्स हमारे पास ए का रिसोर्स कितना है कि टेन है, बी का कितना है फाइव है, सी का सेवन है। ठीक है, अब हमारे पास कुछ प्रोसेस दे रखे हैं पी वन से लेके पी फाइव तक, यानी पांच प्रोसेस हमारे पास दे रखे हैं। एलोकेशन है जिनका सिस्टम द्वारा एलोकेशन है कि इतना इनको मेमोरी एलोकेट कर दी गई, इतना रिसोर्स इनको एलोकेट है। मैक्सिमम नीड इतना, मतलब इनको नीड कितनी है कि इनकी कितनी आवश्यकता है जितना इनको ये पा के क्या करते हैं अपने एग्जीक्यूशन को पूरी तरह से एग्जीक्यूट कर सकते हैं। मतलब इनकी नीड कितना है, अगर सेवन फाइव थ्री इसको मिल जाता है प्रोसेस पी वन को तो ये पूरी तरह से एग्जीक्यूट हो सकता है। तो इस सारे प्रोसेस की नीड हो गई और यहाँ पे अवेलेबल हो गया सिस्टम में कितने अवेलेबल हैं किस रिसोर्स के लिए। ठीक है, रिमेनिंग नीड क्या है, रिमेनिंग नीड हमारे पास क्या हो गई कि सेवन, मतलब remaining need seven four three one two two, इस तरह से रिमेनिंग नीड हो गई। तो आगे अगर हम बात करें जैसे प्रोसेस पी वन हो गया, पी प्रोसेस पी टू हो गया, पी फोर हो गया, पी फाइव हो गया, पी वन और P three, one by one करके इस तरह से ही इनका एग्जीक्यूशन कंप्लीट होगा। रिमेनिंग नीड मतलब होता है मैक्सिमम नीड माइनस एलोकेशन होता है और available resource is equal to होता है टोटल रिसोर्स माइनस एलोकेशन। तो अवेलेबल रिसोर्स कितना है हमारे पास, टोटल रिसोर्स, अवेलेबल रिसोर्स को अगर हमें चेक करना है तो available resource is equal to total resource minus allocation. तो टोटल रिसोर्स हमारे पास कुछ इस तरह से है। अब माइनस हम कर देंगे किसको, एलोकेशन को। जब हम एलोकेशन को माइनस करेंगे, अब इसमें से अगर हम दस, पाँच और सात में से माइनस करेंगे तो हमारे पास कुछ माइनस होके आएगा, तो क्या होगा, अवेलेबल रिसोर्स कितना अवेलेबल है हमारे पास। जैसे यहाँ पे क्या है कि टेन फाइव सेवन ये हमारे पास निकल के आए, यहाँ पे क्या होगा टेन फाइव सेवन, ठीक है, टोटल रिसोर्स हो गया है। अब अवेलेबल क्या होता है, अवेलेबल प्लस एलोकेशन, कितना अवेलेबल है, अवेलेबल के लिए हम कौन सा फॉर्मूला लगाते हैं, available is equal to available plus allocation. तो इस तरह से क्या करता है, इस पे वर्क करता है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि हमारी banker's algorithm क्या होती है और किस तरह से वर्क करती है। सो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching the video, thank you, bye bye guys.